हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि आपका 16 फरवरी से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें 27 फरवरी को आपका विज्ञान का पेपर है। यहाँ पे विज्ञान के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको स्टार्ट करने से पहले बता दें कि इसमें हम भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा फ्रेंड्स। और इन सब प्रश्नों को आप अपने कॉपी पे नोट्स भी कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला भाग देखते हैं, खंड क। खंड क में इसमें पहला आपका सवाल है कि फोकस दूरी एफ एवं वक्रता त्रिज्या आर में संबंध है। ठीक है, इसका ऑप्शन आपके सामने है। तो फ्रेंड्स, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या में संबंध होता है। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा कि एफ इक्वल टू क्या होता है, आर बाई टू होता है। ठीक है, तो इसमें से आपका सही जवाब कौन सा होगा, स होगा, यानी फोकस दूरी जो होता है वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि एक लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, इसकी क्षमता होगी। देखिए फ्रेंड्स, जब आपका ये सेंटीमीटर में दिया होता है और क्षमता पूछता है तो क्षमता को हम डी से दिखाते हैं। देखिए ये क्या होगा, वन अपान एफ। यहाँ पे जो होता है ये मीटर में होता है, जब यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया होगा तो यहाँ सौ बटा के एफ लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सौ है और कितना दिया है दूरी, फोकस दूरी बीस। देखिए बीस के बीस, बीस पाँच छः सौ, यानी कि कितना हो जाएगा, पाँच डी हो गया, यानी कि पाँच डी का मतलब होता है पाँच डायोप्टर। तो इसमें कौन सा सही जवाब होगा फ्रेंड्स, आपका डी वाला होगा, पाँच डायोप्टर। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इन सब प्रश्नों को आप जरूर कॉपी पे नोट्स कर लीजिएगा। देखिए अगला सवाल है कि चार ओम प्रतिरोध वाले यन चालक तारों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या पूछा है, तुल्य प्रतिरोध। और यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि जो प्रतिरोध कैसे जोड़ा गया, समानांतर क्रम में। जब समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। देखिए एक प्रतिरोध का मान दिया है चार ओम, यहाँ पे चार, और टोटल पर कितने चालक दिए हैं उस चालकों की संख्या से यहाँ पे भाग दे दीजिएगा यन से, तो कितना हो जाएगा, फोर अपान यन। देखिए फ्रेंड्स, ये तो समानांतर में था, लेकिन यही प्रश्न पूछ देता है कि सीरीज में था, मतलब श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम में क्या हो जाती है, यही आपका श्रेणी में एक प्रतिरोध का मान कितना है, चार है, उसमें कितना यन चालक होता है, तो यहाँ पे यन से गुणा कर देते हैं, यहाँ कितना आंसर होता है, फोर यन होता। लेकिन यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा है समानांतर क्रम में, जब समानांतर क्रम में पूछेगा तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए चार बटा के यन, तो इसका आंसर हो जाएगा ये। लेकिन सीरीज में पूछता है तो कितना आंसर होता, चार यन। तो प्रश्नों को आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, ठीक है। आपका अगला सवाल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगला सवाल क्या है कि डायनामो उत्पन्न करता है, यानी जो डायनामो होता है, डायनामो को हम क्या कहते हैं, जनरेटर भी कहते हैं। यानी डायनामो क्या उत्पन्न करता है, तो ये आपके सामने ऑप्शन है, आवेश उत्पन्न करता है, या वैद्युत क्षेत्र, या विद्युत वाहक बल, या चुंबकीय क्षेत्र। देखिए फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो डायनामो होता है हमेशा विद्युत वाहक बल ही उत्पन्न करता है। तो डायनामो क्या उत्पन्न उत्पन्न करता है, विद्युत वाहक बल। तो इसका सही जवाब होगा बी, ब, कि डायनामो उत्पन्न करता है विद्युत वाहक बल, और डायनामो को हम क्या कहते हैं, जनरेटर भी कहते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है, यानी जीवाश्म मतलब होता है कि जीवों के अंशों से जो हमें ऊर्जा प्राप्त होती है वो जीवाश्म ऊर्जा कहते हैं। तो इसमें जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है, तो ऑप्शन है पवन ऊर्जा, कोयला, सौर ऊर्जा या जल विद्युत, ठीक है। तो यहाँ पे जीवों के अंश जैसे पेड़ पौधा क्या उससे क्या प्राप्त होता है, हमें कोयला प्राप्त होता है, कोयला से हमें ऊर्जा प्राप्त होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, जीवाश्म ऊर्जा क्या होता है, इसका सही जवाब होगा स, यानी कोयला। चलिए अगले खंड को देखते हैं। देखिए अगला खंड ख है। यहाँ पे हम रसायन विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख रहे हैं, जो आपके पेपर के लिए ये सभी क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें पहला प्रश्न लिया गया है रसायन विज्ञान में कि निम्नलिखित में प्रबल अम्ल है। देखिए इसमें आपको क्या बताना है, प्रबल अम्ल। आप प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल क्या होता है उन सभी को आप याद रखिएगा। ये हर साल पेपर में पूछता है कि प्रबल अम्ल क्या है, दुर्बल अम्ल क्या है। ये इसके सामने ऑप्शन है एच टू ओ है, एच टू एस है, H two S O four है या C H three C double H है। तो इसका सही जवाब होगा जब प्रबल अम्ल है तो H two S O four होता है, ठीक है, जिसे सल्फ्यूरिक अम्ल भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, H two S O four को सल्फ्यूरिक अम्ल भी कहते हैं। यह प्रबल अम्ल है। आपका अगला सवाल है, कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकालती है? देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके 2022 के पेपर में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सिर्फ उसमें ऑप्शन अलग था, ठीक है, कि ठंडे जल से हाइड्रोजन इसमें से कौन सा धातु है जो अलग करती है। तो फ्रेंड्स देखिए ठंडे जल से हाइड्रोजन जो अलग करता है, यहाँ पे ऑप्शन है तांबा, पोटेशियम, सोना या एल्युमिनियम। तो इसका सही जवाब होगा पोटेशियम। जो पोटेशियम होता है ठंडे जल से हाइड्रोजन को अलग करता है, इसको आप याद रखिएगा।
आपका अगला सवाल है कि एल्कीन का सूत्र है। देखिए एल्कीन का सूत्र क्या है इसमें से बताना, जैसे ऑप्शन है सी थ्री एच एट। देखिए एल्कीन का जो सूत्र एक ये होता है, आपको पता होगा कि C N H two N भी इसे कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, एल्कीन का सूत्र होता है C N H two N होता है। यहाँ पे एन क्या है, कार्बन का मात, कार्बन का परमाणु हाइड्रोजन कितना है, इसका मात परमाणु कितने हैं, ठीक है। देखिए एल्कीन का सूत्र पूछ रहा है तो C three H eight, C three H ten, C three H six और सी थ्री एच फोर। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, यहाँ पे ऑप्शन होगा ब सी थ्री एच सिक्स। देखिए सी एन और एच टू एन से सिद्ध करेंगे तो देखिए तीन है, तीन दुना के छः हो जाएगा, तो एच हाइड्रोजन छः हो गया, कार्बन कितने हो गए, तीन हो गए, ठीक है। यानी कार्बन का दुगुना हाइड्रोजन है, इस फार्मूले से देख सकते हैं एल्कीन का, इसको साथ में याद रखिएगा। आपका अगला सवाल है, अगला सवाल क्या है फ्रेंड्स, कि निम्नलिखित में अम्लीय ऑक्साइड, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न फ्रेंड्स, अम्लीय ऑक्साइड ये जरूर पूछता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप याद रखिएगा कि निम्नलिखित में से अम्लीय ऑक्साइड। देखिए फ्रेंड्स अम्लीय ऑक्साइड किसे कहते हैं, अम्लीय ऑक्साइड जो होते हैं अधातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं, जो अधातुओं के साथ ऑक्साइड बनाता है वो अम्लीय ऑक्साइड कहलाता है। चलिए देखते हैं option A L two O three, K two O, M G O, P two O five है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एल्युमिनियम है यानी धातु है, के टू क्या है पोटेशियम है, मतलब पोटेशियम है, एम जी क्या है, ये सभी धातु है। धातु के साथ जो ऑक्साइड बनाता है उसे क्षारीय ऑक्साइड कहते हैं, और धातुओं के साथ जो ऑक्साइड बनाता है उसे अम्लीय ऑक्साइड कहते हैं। यहाँ पे अम्लीय ऑक्साइड पूछा है तो किसके साथ है, फास्फोरस क्या है अधातु होता है, फास्फोरस के साथ ऑक्साइड बनाया है, इसलिए क्या होगा इसका सही जवाब, अम्लीय ऑक्साइड क्या हो जाएगा, पी टू ओ फाइव होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए अगला सवाल है यूरेनियम है, यानी यूरेनियम क्या है। देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन है क्षार धातु, अधातु, रेडियो एक्टिव तत्व या गैस। इसको सीधे याद रखिएगा, जो यूरेनियम होता है यूरेनियम को यू से दिखाते हैं, ठीक है। यूरेनियम किससे दिखाते हैं, यू से। और यूरेनियम है क्या, रेडियो एक्टिव तत्व है, तो इसका क्या होगा, यूरेनियम क्या है, रेडियो एक्टिव तत्व। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए अगला भाग है खंड ग, जिसमें जीव विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे है पौधों में भोजन का स्थानांतरण होता है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स ये, ठीक है। भोजन का स्थानांतरण कौन करता है, तो देखिए यहाँ फ्रेंड्स आपको दो कंसेप्ट बताते हैं कि भोजन का स्थानांतरण तो फ्लोएम करता है, इसके साथ जल का स्थानांतरण पूछता, पूछता फ्रेंड्स तो वहाँ पे बताते हैं जाइलम, ठीक है। तो देखिए यहाँ भोजन का स्थानांतरण पूछा है तो भोजन का स्थानांतरण कौन करता है, फ्लोएम करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लोएम। लेकिन यहाँ पे जल का पौधों में जल का स्थानांतरण पूछता, पूछता तो उसे बताते हम जाइलम, ठीक है। दोनों प्रश्न साथ में याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है फ्रेंड्स। देखिए मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं फ्रेंड्स, देखिए मास्टर ग्रंथि पीयूष ग्रंथि को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि। साथ में इन प्रश्नों का आप फ्रेंड्स नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है।
देखिए निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है? देखिए इसमें क्या है कि निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है? ऑप्शन है पुंकेसर, वर्तिका, अंडाशय या बीजांड। तो इसका सही जवाब होगा अंडाशय। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है गुणसूत्र किस पदार्थ के बने होते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ठीक है। गुणसूत्र किस पदार्थ के बने होते हैं? तो गुणसूत्र जो होता है प्रोटीन और डीएनए से बना होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डीएनए और प्रोटीन। तो गुणसूत्र किससे बना होता है? डीएनए और प्रोटीन से। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि मुकुलन पाया जाता है। तो फ्रेंड्स मुकुलन किसमें पाया जाता है? यहाँ पे है कि प्ले प्लेनेरिया में, हाइड्रा में, लिशमैनिया में या सभी में। देखिए मुकुलन जो पाया जाता है हाइड्रा में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा हाइड्रा। तो मुकुलन किसमें पाया जाता है फ्रेंड्स? हाइड्रा में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए था। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर नोट कर लीजिएगा और इन प्रश्नों को आप साथ में याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।